नमस्कार किसान भाइयों, आप देख रहे हैं उन्नत किसान। किसान भाइयों, हम बात करेंगे धान में लगने वाले रोगों के लिए सिजेंटा कंपनी की टिल्ट फंगिसाइड के बारे में, जो कि टिल्ट का बहुत ही प्रभावी समाधान है, जो फसलों को फंगस के रोगों से बचाता है और किसान भाइयों फसल को सुरक्षा और लाभ प्रदान करता है। तो किसान भाइयों, हम इस वीडियो में टिल्ट के बारे में पूरी डिटेल से बात करेंगे कि टिल्ट फंगिसाइड में टेक्निकल क्या है और यह कैसे काम करता है। इसको धान के अलावा हम और किन फसलों में डाल सकते हैं या नहीं, और यह कौन-कौन सी फसलों के कौन-कौन से रोगों को कंट्रोल करता है, इसकी मात्रा क्या रहेगी और इसका रिजल्ट हमारे खेतों में कितने दिन तक रहता है और इसकी कीमत क्या है। तो ये सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो में। जो किसान भाई हमारे चैनल पर नए आए हैं वो वीडियो के नीचे दिए गए लाल रंग के बटन को दबा दीजिए ताकि समय-समय पर आपको हमारी नई वीडियो दिखती रही। तो किसान भाइयों, सबसे पहले बात करेंगे टिल्ट क्या है। टिल्ट को सबसे अधिक लागत वाली फंगिसाइड में से एक मान्यता प्राप्त है और ये फसल की गुणवत्ता में सुधार करते हुए फसलों को अधिकतम उपज प्रदान करने में मदद करता है। और इसमें टेक्निकल है प्रोपिजोनाकोल 25% EC और यह एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम सिस्टमेटिक फंगिसाइड है। मतलब ये सभी प्रकार के फंगस को सिस्टम के माध्यम से कंट्रोल करता है। जैसे कि यह तेज़ी से पत्तों और तनों द्वारा पौधों में तुरंत पहुंच जाता है। इसके ये अलावा ये जाइलम के माध्यम से पौधों के सभी भागों में पहुंच जाता है और आप टिल्ट की रोगों की शुरुआत या शुरुआत से पहले या तुरंत बाद जब रोग के लक्षण दिखाई देते हैं तो आप टिल्ट की स्प्रे करवा सकते हैं। अगर आप खेत के में रोग ज़्यादा है तो आप 14 दिन के अंतराल पर और अगर रोग कम है तो 21 दिन के अंतराल पर किसान भाइयों आप इसकी स्प्रे कर सकते हैं। किसान भाइयों, टिल्ट की स्प्रे करने से धान में दाने मोटे और चमकदार बनते हैं, इससे पैदावार भी काफ़ी अच्छी होती है। और यह जो फंगिसाइड होती है ट्राइजोल फंगिसाइड है, टिल्ट फंगिसाइड और कौन-कौन सी फसलों में कर सकते हैं और कौन-कौन से रोगों को कंट्रोल करता है। तो किसान भाइयों, धान की फसल में अर्ली लीव स्पॉट को प्रभावी ढंग से कंट्रोल करता है और धान के अलावा आप इसे गेहूं की फसल में yellow rust, brown rust, black rust को कंट्रोल करने के लिए स्प्रे कर सकते हैं। सोयाबीन्स, मूंगफली, केला और कॉफ़ी की फसल में रस्ट, लीफ स्पॉट और टिक्का को कंट्रोल करता है। इसके अलावा और भी कई फसलों में टिल्ट काम करता है। अब हम बात करते हैं इसकी मात्रा के बारे में। तो किसान भाइयों, धान, गेहूं, चावल, मूंगफली और केला में इसकी मात्रा रहेगी 200 ml प्रति एकड़ और चाय की फसल में इसकी मात्रा है 50 टू 100 ml प्रति एकड़।
और आप इसे स्प्रे में डेढ़ सौ से एक सौ अस्सी लीटर, एक लीटर प्रति एकड़ पानी का प्रयोग करें ताकि आपको पूरा रिजल्ट मिल पाए। टिल्ट उपज बढ़ाने के साथ साथ बेहतर सुरक्षा प्रदान करता है। यह पर्यावरण के लिए भी सुरक्षित है और आप इस टिल्ट को इंसेक्टिसाइड के साथ मिलाकर भी डाल सकते हैं। और अब बात करते हैं इसके रिजल्ट के बारे में। किसान भाइयों, टिल्ट के रिजल्ट 15 से 18 दिन तक रहता है और इसका पैकिंग जो साइज आता है वो आता है 250 एम एल, पाँच सौ एम एल और एक लीटर। और एक लीटर की कीमत रहेगी ग्यारह सौ रुपये। धन्यवाद किसान भाइयों।